हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। तो आज हम देखने वाले हैं कि जो हमारा ई रिक्शा का जो Controller होता है तो उसका Circuit Diagram, मतलब कि उसके अंदर कितने सेक्शन है और ये कैसे काम करते हैं और इसका जो डायग्राम है इसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, नहीं तो कुछ समझ नहीं आएगा।
तो देखिए, एक नंबर में फर्स्ट हम मॉसफेट को ही ले लेते हैं। तो मॉसफेट का एक चैनल में आ, मतलब कि मॉसफेट का तीनों चैनल होता है, तो एक चैनल में आठ मॉसफेट रहता है। तो चार नेगेटिव के साइड, चार पॉजिटिव के साइड। ज़रा ध्यान से समझिएगा कि चार नेगेटिव के साइड, चार पॉजिटिव के साइड, आठ मॉसफेट। अगर वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए, हमारा जो Controller होता है तो उसमें तो मॉसफेट का तीन चैनल रहता है और तीन चैनल में आठ आठ करके मॉसफेट रहता है। तो हम एक ही चैनल को ले लेते हैं, तो एक चैनल में आठ मॉसफेट, तो चार नेगेटिव के साइड, चार पॉजिटिव के साइड। तो ये हमारा हो गया। अभी देखिए,
जो आठ मॉसफेट था तो चार तो नेगेटिव के साइड हो गया और चार पॉजिटिव के साइड हो गया। और ये जितने भी मॉसफेट है, मान के चलिए नेगेटिव साइड में हम चारों मॉसफेट को आपको एक बार दिखा देते हैं ड्रॉ करके। तो ये सारा मॉसफेट पैरेलल में रहता है, एक के साथ एक जुड़ा रहता है, मतलब कि एक के सोर्स के साथ सभी सोर्स का कनेक्शन रहता है और सभी का जो ड्रेन होता है तो सभी में ये कनेक्शन रहता है पैरेलल में। और जो गेट का कनेक्शन है वो थोड़ा अलग सा है, अलग सा मतलब ये पैरेलल में ही रहता है, तो रेजिस्टेंस के थ्रू ये ये भी पैरेलल में ही है, तो चार रेजिस्टेंस देके इसको मतलब कि फ्यूज़ टाइप काम करने को लिए लगाया कि अगर आपका एक मॉसफेट ख़राब हो जाए तो वो रेजिस्टेंस ख़राब हो जाएगा, तो वो मॉसफेट काम करना बंद कर देगा। तो देखिए, ये तो हमारा मॉसफेट का जो मतलब कि कनेक्शन था वो मैंने आपको समझा दिया। तो देखिए Controller में मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ से यहाँ तक देखिए, ये नेगेटिव साइड का ड्रॉ मैं आपको दिखा रहा हूँ बोर्ड में।
तो ये हो गया, ऊपर का हो गया हमारा नेगेटिव मॉसफेट सेक्शन। और नीचे देखिए हमने जो ड्रॉ किया तीन चार, तो ये हमारा हो गया पॉजिटिव का साइड। तो पहले तो देखिए हमने फर्स्ट में ही बोला कि चलिए एक एक करके जितने भी सेक्शन है उसको हम देख लेंगे। तो और देखिए ये जो चारों रेजिस्टेंस का बात मैं कर रहा था तो दोनों साइड में ही है ये, एक दो तीन चार। तो ये भी पैरेलल में ही है, सिर्फ रेजिस्टेंस दे के इसका कनेक्शन दिया हुआ है। तो मॉसफेट का सेक्शन तो हमारा हो गया। और ये जो गेट का कनेक्शन अभी हमारा मतलब कि जो खाली है तो उसका कनेक्शन सीधा चला जाता है चार चारों चारों मॉसफेट का कनेक्शन दोनों साइड के चार चार आठ, तो ये चला जाता है ड्राइवर सेक्शन में। तो ड्राइवर सेक्शन हमें दोनों साइड में ही मिलता है, एक नेगेटिव साइड में मिलता है, एक पॉजिटिव साइड में मिलता है।
अभी देखिए ये जो ड्राइवर सेक्शन का काम होता है ये मॉसफेट को ऑन करने के लिए ही काम आता है। मतलब कि इसको कितना स्पीड में चलना है ये ड्राइवर सेक्शन से ही कमेंट मिलता है मॉसफेट को। तो अभी देखिए ये पॉजिटिव साइड का ड्राइवर सेक्शन मैंने ड्रॉ किया। इधर तीन ट्रांजिस्टर रहता है और कुछ कंपोनेंट्स रहता है, रेजिस्टेंस, डायोड, और यही से सीपीयू का कनेक्शन देखिए ये आईसी के पिन में जाता है। तो ये पॉजिटिव साइड हो गया, तो ऊपर वाला साइड हमारा ये नेगेटिव हो गया। तो सेम प्रोसेस है,
यहाँ से सीपीयू आईसी की पिन में कनेक्शन जाता है। तो एक नंबर पे तो हमारा था मॉसफेट सेक्शन और दो नंबर में हमारा आ गया ये ड्राइवर सेक्शन। और इस ड्राइवर सेक्शन को चलाने के लिए देखिए चौदह वोल्ट और पाँच वोल्ट बहुत ही ज़रूरी है। तो इसको हम पावर सेक्शन कहते हैं। तो देखिए ये मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, तो यहाँ से यहाँ तक ये Controller का पावर सेक्शन होता है, जो इग्निशन की मतलब कि जो चाबी का तार है, यही से ये 48 वोल्ट इनपुट होता है। उसके बाद ये 14 और 5 वोल्ट बनता है और यही सप्लाई आईसी में जाता है और हमारा ड्राइवर सेक्शन में भी जाता है। और भी कुछ काम है, मैं वीडियो बड़ा हो जाएगा इसलिए मैं आपको शॉर्टकट में समझा रहा हूँ। तो यहाँ से एकदम मान के चलिए कि जो पाँच और चौदह जो अठहत्तर जीरो पाँच है हमारा, वहाँ से एकदम ड्राइवर सेक्शन में चला जाता है और फिर आईसी आईसी में भी जाता है। तो और एक बात, ये जो चौदह वोल्ट हमारा है ये सिर्फ ओनली फॉर हमारा ड्राइवर सेक्शन में ही काम करता है और चौदह वोल्ट का कुछ काम नहीं है। अभी तो हमारा और एक सेक्शन बाकी है जो आईसी सेक्शन है, तो इसका हम चार नंबर ले लेते हैं। तो देखिए ये एक नंबर हो गया मॉसफेट, दो नंबर हो गया ड्राइवर सेक्शन, ये तीन नंबर चौदह और पाँच वोल्ट, और ये चार नंबर हो गया हमारा आईसी सेक्शन। तो एक कंट्रोलर में चार सेक्शन रहता है। अभी जब आप इसको रिपेयर करेंगे उस टाइम आपको बहुत ही अच्छे से समझना होगा कि हमारा कौन सा सेक्शन में ख़राब है। इसको बहुत ही ज़रा मतलब कि समझना बहुत ही ज़रूरी है कि कौन सा सेक्शन में ख़राबी है। कुछ कुछ लोग तो है पूरा एकदम जितने भी कंपोनेंट्स है उसको निकाल लेते हैं, तो उस टाइम तो वो मान के चलिए वो एकदम बेकार हो गया। तो देखिए अभी ये काम कैसे करता है। ये जो डायग्राम है इसमें देखिए मॉसफेट सेक्शन और ड्राइवर सेक्शन दिया हुआ है, और इसको नोट ज़रूर कीजिएगा आप। तो देखिए ये जो नीचे का साइड है तो देखिए ये पॉजिटिव साइड है, तो ये देखिए ये एक नंबर मॉसफेट, ये दो नंबर, ये तीन, ये चार मॉसफेट हो गया। और जो हमारा पॉजिटिव सप्लाई है वो देखिए पूरा मॉसफेट के चारों ड्रेन में एकदम जो 48 वोल्ट होता है, और सोर्स से देखिए ये मोटर के फेज में चला गया। और जो चार रेजिस्टेंस का मैं बात कर रहा था तो देखिए ये चारों रेजिस्टेंस पैरेलल में ही है, लेकिन ये चारों को एक एक करके दिया है। अगर कोई मॉसफेट ख़राब हो जाए तो उस टाइम ये कंट्रोलर चल जाए, इसीलिए किया, मतलब कि एक ख़राब हो जाए तो एक ही चला जाए, चारों मत ख़राब हो जाए। अभी देखिए ये हमारा जो ड्राइवर सेक्शन है, यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छे से समझना है। देखिए जो हमारा पॉजिटिव साइड होता है उधर आपको, उस साइड आपको ओनली फॉर चौदह वोल्ट ही मिलेगा, कोई पाँच वोल्ट नहीं मिलेगा।
बहुत से दादा है जो गलत बताते हैं कि दोनों साइड में ही पाँच वोल्ट आता है, तो ये एकदम गलत है, ये चौदह वोल्ट ही मिलेगा। तो चलिए नेक्स्ट हम दिखाते हैं। तो देखिए ये हमारा चारों मॉसफेट हो गया। अभी देखिए यहाँ पर सोर्स पे देखिए पूरा जो चारों मॉसफेट है सोर्स पे सभी नेगेटिव है, और इसका जो ड्रेन का जो कनेक्शन है वो देखिए मोटर के फेज से जुड़ा हुआ है। और सेम प्रोसेस है, देखिए चारों रेजिस्टेंस है, दो तीन चार, ये एकदम ड्राइवर सेक्शन से जुड़ा हुआ है। तो हमारा देखिए एक सेक्शन में दोनों साइड में ही नेगेटिव साइड में पॉजिटिव साइड में ड्राइवर सेक्शन हो गया। अभी देखिए जो पाँच वोल्ट का मैं बात कर रहा था, तो ये नेगेटिव साइड में आपको देखिए एक चौदह वोल्ट मिलेगा। अच्छा, और जो सीपीयू से आउटपुट होता है उधर भी आपको पाँच वोल्ट मिलेगा, और एक ट्रांजिस्टर में आपको पाँच वोल्ट मिलेगा जो हमारा पावर सेक्शन से आता है। तो यही पर आपको समझना है। और बहुत से दादा है कॉल करके मुझे बताते हैं कि दोनों साइड पाँच वोल्ट नहीं आ रहा, क्या करूँ। तो उनको बताने के लिए मैं मैं फिर से आपको बता रहा हूँ कि आपको पाँच वोल्ट और चौदह वोल्ट एक ही साइड में मिलेगा और वो नेगेटिव साइड में मिलेगा। और ये जो ड्रॉ है प्लीज़ आप लोग इस ड्रॉ को ज़रूर नोट कीजिएगा, ये बहुत ही काम का चीज़ है, आपको पूरा Youtube में नहीं मिलेगा। तो देखिए ये मॉसफेट सेक्शन और ड्राइवर सेक्शन, इसको चलाने के लिए क्या का मतलब कि क्या वोल्टेज चाहिए, इसके बारे में भी थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए ये ड्राइवर सेक्शन को चलाने के लिए मॉसफेट सेक्शन, तो मॉसफेट तो मान के चलिए ये 48 में चल गया, तो इसको चलाने के लिए देखिए पाँच वोल्ट और चौदह वोल्ट और सीपीयू सिग्नल, मतलब कि जो हमारा सिस्टम आईसी है वो ड्राइवर सेक्शन में सिग्नल भेजेगा, उसके बाद ही ये मतलब कि मोटर स्टार्ट होगा। तो ड्राइवर सेक्शन और मॉसफेट सेक्शन को चलाने के लिए सीपीयू सिग्नल बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो ये काम नहीं करेगा। तो अभी देखिए ये क्लियर हो गया हमारा मॉसफेट और ड्राइवर सेक्शन दो। अभी तो हमारा तीन नंबर बाकी है जो हमारा पावर सेक्शन है, उसको भी आपको एक बार दिखा देते हैं।
तो देखिए ये डायट के थ्रू ये जो चाबी का वायर होता है, जो इग्निशन की का, यहाँ से ये वोल्टेज इनपुट होता है, उसके बाद ये Controller स्टार्ट होता है। और जो 40 वोल्ट 48 वोल्ट जो रहता है हमारा मॉसफेट के साथ जुड़ा, वो ऑल टाइम ही एकदम जो ई रिक्शा है उसमें कनेक्शन दिया ही हुआ रहता है। तो ये जो चाबी का जो वायर होता है, जो 5 वोल्ट और 14 वोल्ट का जो कनेक्शन है, यही हमारा ऑन ऑफ का काम करता है। तो देखिए यहाँ पर जो ड्राइवर होता है वही से ये 14 वोल्ट निकल के और जो अठहत्तर जीरो पाँच है वोल्टेज रेगुलेटर, तो वहाँ पर से ये 5 वोल्ट निकल जाता है। तो 14 वोल्ट और 5 वोल्ट तो हमें ये पावर सेक्शन से मिल जाता है। तो जो तीन सेक्शन हमारा देखिए ये कंप्लीट हो गया, एक मॉसफेट सेक्शन, दो ड्राइवर सेक्शन और तीन हमारा हो गया ये पावर सेक्शन जो 5 वोल्ट और 14 वोल्ट बनाते हैं। अगर ये 5 वोल्ट नहीं बनेगा तो Controller स्टार्ट नहीं होगा। मतलब कि जो हमारा चाबी का जो मेन पार्ट काम करता है वही। तो एक नंबर तो हमारा हो गया, दो नंबर भी हो गया, और जो 5 वोल्ट और 14 वोल्ट और 5 वोल्ट तो तीन नंबर। अभी देखिए ये आईसी सेक्शन हमारा बाकी है। तो आईसी सेक्शन को मैं आपको समझा देता हूँ, ये बहुत ही बड़ा एक वीडियो बन जाएगा। तो नॉर्मली मैं आपको समझा देता हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में जो आईसी का जितने भी पिन है उसका क्या-क्या काम है, तो मैं सिंपली आपको दिखाने के लिए ये ड्रॉ कर रहा हूँ कि हमारा आईसी कैसे काम करता है और इससे कैसे, मतलब कि इस, इससे आईसी से कौन-कौन सिग्नल निकलता है, कौन-कौन वोल्टेज निकलता है। तो देखिए आईसी से हमारा जो ड्राइवर सेक्शन में जाता है उसको मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए तो ऊपर देखिए आपको दिखाने के लिए दो मॉसफेट हमने ड्रॉ किया और नीचे भी दो किया, तो एक पॉजिटिव साइड हो गया, एक नेगेटिव साइड हो गया। तो ये तो हमारा एक चैनल हो गया। अभी चलिए तो ऊपर वाला नेगेटिव और नीचे वाला पॉजिटिव है। तो देखिए ये हमारा दो नंबर चैनल हो गया। तो दो दो करके मैं आपको ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ कि ये कैसे काम करता है। तो नीचे हमारा ये पॉजिटिव साइड हो गया, ऊपर नेगेटिव। तो ये देखिए ये हमारा तीन चैनल बन गया। अभी देखिए बहुत सी लोग यहीं पर गलती कर देते हैं।
तो देखिए ये ऊपर हमारा तीन ड्राइवर सेक्शन हो गया, एक दो तीन, और नीचे देखिए ये एक दो तीन, मतलब कि एक चैनल में हमारा छः ड्राइवर सेक्शन आ गया। तो अभी देखिए तो ड्राइवर सेक्शन को चलाने के लिए हमारा तो तीन चैनल मतलब तीनों वायर चाहिए हमको सीपीयू से तीनों चैनल को चलाने के लिए। और ये मान के चलिए ये पॉजिटिव साइड में जा रहा है, तो यहीं पर देखिए ये सीपीयू में आपको वोल्टेज नहीं मिलेगा। और जो नेगेटिव साइड में जा रहा है देखिए जो तीन, ये नेगेटिव साइड, तो ये तीनों सीपीयू की कनेक्शन में आपको पाँच वोल्ट मिलेगा। तो ज़रा ध्यान से समझिए, जो सीपीयू आउटपुट दे रहे हैं तो नेगेटिव साइड में आपको ये पाँच पाँच वोल्ट मिलेगा तीनों में ही, मतलब कि तीन सेक्शन में तीन चैनल में जा रहा है। और पॉजिटिव साइड में आपको पूरा जीरो मिलेगा। यही सब लोग गलती कर देते हैं, ये तीनों वायर में ही जीरो आएगा। मतलब कि देखिए हमारा छः ड्राइवर सेक्शन हो गया, तो छः के लिए देखिए आईसी से छः पिन ही निकल रहा है। तो यहाँ से देखिए डायरेक्ट रेजिस्टेंस के थ्रू ये मोटर के हॉल सेंसर में जाता है। उसके बाद आप ले लीजिए कि जो हमारा वो बैक मतलब कि रिवर्स, ये भी आईसी से एकदम जुड़ा रहता है। और जो एक्सेलेटर होता है हमारा थ्रॉटल, उसका भी कनेक्शन ये आईसी से एकदम जुड़ा हुआ रहता है। तो देखिए ये हमारा पूरा क्लियर हो गया। अभी जितने भी ड्रॉ मेरे पास है मैंने दिखाया आपको, ये वीडियो के लास्ट में मैं आपको दे दूंगा, प्लीज़ उसको ड्रॉ कर लीजिएगा आप। तो एक नंबर देखिए ये काम कैसे करता है। अभी जो मोटर के सेंसर है वो पहले तो उसका डायरेक्शन ठीक करते हैं कि उसे फ्रंट में चलना चलना है या रिवर्स में। तो उसके बाद दो नंबर ये आ गया एक्सेलेटर में। जब ये एक्सेलेटर से थोड़ी सी भी मतलब कि वोल्टेज जब भी हाई होके आईसी को कमांड भेजता है, वोल्टेज आईसी तक चला जाता है एक्सेलेटर के थ्रू, तो उस टाइम तुरंत ये आईसी ड्राइवर सेक्शन को सिग्नल भेजते हैं मॉसफेट को ऑन करने के लिए। तो ये जो प्रोसेस है ये बहुत ही जल्दी होता है, मतलब कि ये बहुत ही जल्दी। और ये आईसी तुरंत ड्राइवर सेक्शन को कमांड भेज देगा सिग्नल देके कि स्टार्ट होना है। तो ड्राइवर सेक्शन क्या करेगा, अपना काम करते हुए मॉसफेट को ऑन कर देगा और ये हमारा कंट्रोलर स्टार्ट हो जाएगा। जिसको भी ये डायग्राम चाहिए वो वीडियो के लास्ट में मैं इसको चालू कर दूंगा, प्लीज़ आप लोग उसको नोट कर लीजिएगा। और वीडियो तो को अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए ये जो सर्किट डायग्राम है, प्लीज़ आपको इस इसको नोट करना है, आपको काम करने में बहुत आसान हो जाएगा। तो देखिए पहला वाला था मॉसफेट और ड्राइवर सेक्शन का, ये एक टाइप का चौदह पाँच वोल्ट का है और ये मोटर का हॉल सेंसर का। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।